Hey everyone, I am Abhishek Gaurav from IITBHU और स्वागत है अब सभी का हमारे इस चैनल पे तो इस वीडियो में मैं डिसकस करने वाला हूँ ट्रीटी अब टॉडे सिलस के बारे में जो कि 1494 में साइन किया गया था पोर्टुगल और स्पेन के बीच में तो इस छोटे से वीडियो में मैं आपको बता दूँगा क्या है वो तो देखते हैं अब ये जो ट्रीटी अफ टॉडे सिलस है इसे साइन किया गया था टॉडे सिलस में जो कि अस्पेन में है और ये साइन किया गया था 7 जून 1494 को तो इन दोनों के बीच में एक treaty sign किया गया था टोडे सिलस में जो कि 1494 में sign किया गया था अब इस treaty में था कि किसी भी मतलब जो भी non-Christian world है उन्हें दो भाग में यानि टू पार्ट्स में divide कर दिया गया एक imaginary line के थुरू और ये जो imaginary line है वो Atlantic Ocean से होके गुजर रही थी जो कि Cape Verde Island से लगवग 1300 मिल दूर यानि वेस्ट में था तो अब इसे हम map में एक बार देखते है तो यहाँ पे आप देख रहे होगे यह है Cape Verde Island और इस Cape Verde Island से वेस्ट में 1300 मिल दूर अगर जाए तो यहाँ पे आपको एक imaginary line यह दिख रहा होगा यह जो imaginary line है अब इस imaginary line से world को टू पार्ट में डिवाइड कर दिया गया था मतलब non-Christian world जो भी है उन्हें टू पार्ट में डिवाइड कर दिया गया था और जो इस imaginary line के East में जो भी countries वगरा मौजूद है उन countries में exploration जो होगा वो उस पे Portugal करेगा यानि उन countries पे exploration और वहाँ पे उनका मतलब Portugal का अधिपत्य होगा वो वहाँ पे राज कर सकते हैं जो भी वहाँ से मिले और इसके West में यानि इस direction में West में जो भी countries होगे जो भी non-Christian world होगे उन पे इस Spain का हख होगा Spain वहाँ पे exploration करेगा तो Treaty of Tordecilis में यह था कि वर्ल्ड को non-Christian world को two parts में divide कर दिया गया एक imaginary line के थूँ और ये imaginary line Atlantic Ocean से पास कर रहा है और ये Cape Verde Island से लगबग 1300 मिल दूर था जहाँ पे ये जो imaginary line है उसके east में जो भी non-Christian world होगे वहाँ पे exploration Portugal करेगा और उस पे Portugal का ही अधिपत्य होगा और जो उनके west में होगे मतलब ये जो imaginary line है इसके west में जो भी country होगा जो भी world non-Christian country होगा उस पे exploration Spain करेगा और वहाँ पे Spain का अधिकार होगा तो आई होप आपको treaty of Tordecilus समझ में आ गया होगा thanks for watching